जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बहुत ही डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं एक यूनिवर्सिटी के बारे में, जहां से पीएचडी में एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। यदि आप पीएचडी करना चाहते हो या फिर आपका जेआरएफ क्वालिफाई है, आप पीएचडी के साथ साथ फेलोशिप लेना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज हम जिस यूनिवर्सिटी के बारे में बात करने वाले हैं ये यूजीसी के द्वारा अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। और यदि आपका जेआरएफ क्वालिफाई है और आप यहाँ से पीएचडी करते हैं तो बाकायदा यूजीसी के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर फेलोशिप प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो हम अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपने अभी तक यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम लगातार भारत की जितनी भी यूनिवर्सिटियाँ हैं वहाँ से यदि कोई भी पीएचडी में एडमिशन से रिलेटेड रिक्रूटमेंट जारी होता है तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट रखने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। सबसे पहले हम यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सोलह पाँच दो हज़ार चौबीस से यहाँ फॉर्म भरना अप्लाई होंगे। जो फॉर्म है वो पाँच छः दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई किए जाएंगे। यदि हम फीस के बारे में डिस्कस करें तो आवेदक शुल्क सामान्य और अन्य पिछड़े वर्ग के लिए पच्चीस सौ रुपये है। आवेदन शुल्क एस सी, एस टी और दिव्यांगों के लिए पंद्रह सौ रुपये। यदि आप ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपये फ़ी पे करनी होगी। और यदि आप एस सी, एस टी व डिसेबिलिटी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट है तो आपकी पंद्रह सौ रुपये फीस लगेगी। अब यहाँ पर इस कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। UGC, C S I R, C A R, NET, JRF उत्तीर्ण अभ्यर्थी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना, without NET JRF candidate apply नहीं कर सकते। जो कैंडिडेट अभी पीजी में एडमिशन लिए हैं या जिनका पीजी कंप्लीट हो चुका है और जिनका नेट क्वालिफाई नहीं है वो कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। Choudhary Charan Singh विश्वविद्यालय मेरठ में प्रवेश परीक्षा के माध्यम से प्रविष्ट एमफिल डिग्री धारक अभ्यर्थी और जिन लोगों ने प्रवेश परीक्षा के माध्यम से एमफिल की डिग्री कर रखी है वो कैंडिडेट भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। गेट परीक्षा में कम से कम 95 परसेंटाइल प्राप्त करने वाले कैंडिडेट भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो गए उन कैंडिडेटों के बारे में जो यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में डिस्कस करें। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वही बिल्कुल सेम है कि यदि आपकी जो मास्टर डिग्री है, यदि आप जनरल ईडब्ल्यूएस और, अ, कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मास्टर डिग्री में मिनिमम एग्रीगेट 55% मार्क्स होने चाहिए। और यदि आप ओबीसी, एससी, एसटी व पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं तो आपके मास्टर डिग्री में एग्रीगेट मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए। तो यहाँ पर ये एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया था, तो इसके बारे में आपको अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है।
अब हम यहाँ पर एडमिशन के प्रोसेस के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो यहाँ पर यदि आपका नेट क्वालिफाई है और अब भी आपका मास्टर डिग्री कंप्लीट नहीं हुआ है तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पीएचडी में प्रवेश हेतु संबंधित विषय में परास्नातक उपाधि होना आवश्यक है। अंतिम वर्ष या सेमेस्टर में अध्ययनरत छात्र भी पीएचडी के लिए आवेदन कर सकता है, लेकिन उनका नेट क्वालिफाई होना चाहिए। अब हम एक बार यहाँ पर एडमिशन प्रोसेस के बारे में डिस्कस कर लें। यहाँ पर आपका किसी तरीके का कोई रिटर्न एग्जाम नहीं होगा, केवल और केवल इंटरव्यू के बेस पर यहाँ पर आपका एडमिशन होने वाला है। यहाँ पर आपका टोटली कुल मिलाकर तीस नंबर का इंटरव्यू होगा। तीस नंबर में से जिस कैंडिडेट के बारह नंबर से ज़्यादा हैं उनको यहाँ पर योग्य माना जाएगा और जिन कैंडिडेटों के ग्यारह या ग्यारह से कम नंबर है उनको यहाँ पर फेल माना जाएगा, उनकी मेरिट लिस्ट नहीं बनने वाली। अब यहाँ पर सबसे पहले जेआरएफ क्वालिफाई कैंडिडेटों को वरीयता दी जाएगी। उन सभी जेआरएफ क्वालिफाई कैंडिडेटों का सबसे पहले एडमिशन किया जाएगा जिनके इंटरव्यू में बारह से ज़्यादा मार्क्स आ रहे हैं और जिनका जेआरएफ क्वालिफाई है। उसके बाद यहाँ पर बाकी के जो नेट क्वालिफाई कैंडिडेट है उनको वरीयता दी जाएगी। तो ये सारा सब कुछ आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। बाकायदा आपको यहाँ पर फेलोशिप मिलेगी। अब हम नंबर ऑफ वैकेंसी और यूनिवर्सिटी के बारे में डिस्कस करते हैं। यूनिवर्सिटी का नाम है चरण सिंह विश्वविद्यालय जो कि मेरठ में है। एग्रीकल्चर केमिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, एक्सटेंशन है, इनसे वैकेंसी है, एग्रोनॉमी है, डेयरी साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग है, हॉर्टिकल्चर है, कम्युनि कॉमर्स है, लॉ है, फिजिकल एजुकेशन है, एजुकेशन है, ड्राइंग एंड पेंटिंग है, डिफेंस स्टडीज़ है, इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है, ज्योग्राफी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, होम साइंस है, साइकोलॉजी है, पॉलिटिकल साइंस है, सोशियोलॉजी है, संस्कृत है, फिलोसॉफी है, उर्दू है, म्यूजिक है, बोटनी है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, माइक्रोबायोलॉजी है, फिजिक्स है, स्टैटिक्स है, जूलॉजी है, जन जो एंड मास कम्युनिकेशन है, टॉक्सोकोलॉजी है एंड प्लांट पैथोलॉजी है, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन एंड इंजीनियरिंग है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। तो टोटली कुल मिलाकर ये उनचालीस सब्जेक्ट है यहाँ पर जिनसे यहाँ पर वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। अब यहाँ पर जो पीएचडी में एडमिशन है उसका भी दो सिस्टम है। एक तो कैंपस के थ्रू आप पीएचडी करना चाहते हो या फिर जो चरण सिंह विश्वविद्यालय इससे रिलेटेड जो कॉलेज है या आप उनसे पीएचडी करना चाहते हो। यहाँ पर जो उनचालीस सब्जेक्ट हैं इनसे कैंपस से दो सौ चालीस वैकेंसियाँ निकली हुई हैं और यहाँ पर प्यारे साथियों जो कॉलेज है उनसे दो हज़ार उनहत्तर वैकेंसियाँ निकली हुई हैं। तो अब की बार बहुत अच्छा खासा ऑप्शन है, बहुत अच्छा खासा मौका है आपके पास पीएचडी करने के लिए। एक साथ पहली बार होगा जो इतनी अच्छी खासी संख्या में पीएचडी एडमिशन के लिए सीट अवेलेबल है। अदरवाइज किसी यूनिवर्सिटी सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ मैक्सिमम आते हैं और पहली बार मैंने देखा है कि किसी यूनिवर्सिटी से लगभग तेईस सौ के आसपास सीट अवेलेबल है एक साथ पीएचडी में एडमिशन के लिए।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो।